सारी चीज़ों ने मेरे दिल को बहुत टच किया, बहुत झकझोर दिया। किसी भी लड़की को स्कूल में मंगलसूत्र पहन के या बिंदी लगा के जाते हुए नहीं देखा है। केवल एक राजनीति में अपनी लकड़ियाँ ऐसी झोंकते हैं नफ़रत की, वो अपने देश की ही बेटियों के लिए इस तरह के अपमान सूचक और अभद्र भाषा का प्रयोग कर रहे हैं कि वर्क साहब उसी पार्टी के नेता हैं जिसके जो संस्थापक थे कद्दावर नेता, मैं उनका नाम नहीं लूँगी, कि लड़के हैं गलती हो जाती है। यंग लड़की जिसके ब्रदर की प्रोटेस्ट के दौरान ही मौत हो गई और ये दुखद स्थिति इक्कीसवीं सदी में भी हो रही है कि जब अफ़गानिस्तान को देखते हैं वहाँ की दुर्दशा तो सच में हृदय बहुत रोता है। यही शर्म की बात है कि ये लोग नहीं बोलते हैं। हम लड़कियों को केवल Hijab को तमीज़ से ना पहनने के लिए जेल में डाला गया। महिलाओं से रिलेटेड किसी भी मुद्दे पर मैं मुखर होकर बोलूँगी अपनी बुलंद तरीके से।
नमस्कार, स्वागत है आपका HCN News में। मैं हूं आपके साथ नीतीश पाठक। ईरान में Hijab के विरोध में छिड़ा मामला अब पूरे विश्व का मुद्दा बन चुका है। पिछले कुछ दिनों से एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होते हुए देखा होगा, जिसमें एक महिला अपनी बाल काटती हुई नजर आ रही हैं और यह वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आज वही महिला हमारे साथ हैं। जी हां, आज मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अनुपमा भारद्वाज। मैम, मेरा पहला सवाल आपसे ही रहेगा, आपका एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, उसमें आप अपनी बाल काटती हुई नजर आ रही हैं, क्या वजह है?
जी, जब मेरे को पता चला, जैसे सोशल मीडिया पर भी लगातार आ रहा था, न्यूज़पेपर में निकल रहा था ईरान में हो रहे एजिटेशन प्रोटेस्ट के बारे में, जिसमें जिसका बहुत गंदे ढंग से दमन किया जा रहा था। और ये एजिटेशन स्टार्ट हुआ एक टर्किश लड़ सॉरी एक कर्डिश लड़की की मृत्यु के कारण, क्योंकि उन्होंने Hijab को थोड़ा ढंग से नहीं लगा रखा था, तहजीब से नहीं पहना था, तो उनको पुलिस ने वहाँ गिरफ्तार कर लिया। वहाँ पर एक मॉरल पुलिस होती है जिसे गश्त इरशाद भी कहते हैं, और कि वो कोमा में चली गई। तो उसके तेरह तारीख की ये बात है, उसके बाद वहाँ पर बड़े स्तर पर प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गए। तो मैं भी इसको देख रही थी, सोशल मीडिया पर भी देख रही थी, मैं टेलीविज़न पर भी इस न्यूज़ को देख रही थी। तो देखते देखते फिर वहाँ पर लोगों ने अपने बाल काट के विरोध करना शुरू कर दिया। शायद लोगों को पता ना होगा क्योंकि पर्शिया में, पर्शियन कल्चर में बाल काट के इस तरह अपने शोक को व्यक्त किया जाता है। और मैंने एक और वीडियो देखा था, वो भी टेलीविज़न न्यूज़ पर देखा था, जो बहुत ही मतलब हार्ट टचिंग था, जिसका नाम सम जावेद हैदरी करके था। तो वो अपने ब्रदर की कब्र के ऊपर बैठ के रो रहे और अपने बालों को काट रहे। तो ये सारी चीज़ों ने मेरे दिल को बहुत टच किया, बहुत झकझोर दिया। और सरप्राइजिंग बात ये थी कि जितना शोर हमारे इंडिया में इसको लेके होना चाहिए था उतना नहीं था। और यह सोच के मैंने जस्ट कि लोगों में अवेयरनेस आई इस, इस तरह के इंसिडेंट को लेके, इसलिए मैंने अपने भी बाल काट कर विरोध प्रकट किया।
मैम, आपको ऐसा क्यों लगता है कि इंडिया में भी इस प्रकार के अवेयरनेस होनी चाहिए? क्या वजह है इसके पीछे, आप क्या सोचती हैं?
जी, मैंने इसको, इस पूरे घटनाक्रम को महिला एम्पावरमेंट के लिए लेके सोचा है। मैंने इसको किसी भी क्षेत्र, धर्म, जाति इस सब में बिल्कुल भी नहीं बांटा है। मेरा मानना है कि महिलाओं को एटलीस्ट इस ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में महिलाओं को हर तरह से इंडिपेंडेंट होना चाहिए, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। किसी को उनको ये बताना नहीं चाहिए कि तुम क्या पहनो, कैसे पहनो, कैसे चलो, कैसे उठो, कैसे बोलो, ये उनकी अपनी मर्ज़ी है। आप बस उनको शिक्षा की उनके हाथ में दे दीजिए और बाकी आप सब छोड़ दीजिए, वो अपने आप अपना रास्ता बना लेंगी, अपने आप जो सही गलत है वो चुन लेंगी। तो यही मेरा टेक है।
मैम, आप अगर जागरूक करना चाहती थी तो आप डोर टू डोर कैंपेन करती, किसी और चीज़ का सहारा लेती, आपने बाल काटना ही क्यों सही समझा?
क्योंकि ईरान में जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वहाँ की अनडेमोक्रेटिक और संस्था या शासन के प्रति, तो वहाँ पर लोग बाल काट के ही अपना विरोध प्रकट कर रहे हैं। और बहुत सारे वेस्टर्न कंट्री में अक्रॉस द लाइन, मतलब बहुत सारे नेशन में सभी महिलाओं ने बाल काट के विरोध प्रकट किया। तो मैंने भी इसी को एक माध्यम समझा और मैंने भी बाल काटे। और मुझे शुरुआत में ये उम्मीद भी नहीं थी कि ये वीडियो वायरल हुआ, ये वायरल हुआ। इसका मुझे बहुत, मैं शुक्रगुजार हूँ भगवान की कि लोगों में इसकी चर्चा हुई, लोग बात कर रहे हैं, मुझ-, मुझसे बात कर रहे हैं और इसके बारे में डिस्कशन कर रहे हैं।
मैम, वीडियो वायरल होने के बाद कितना असर पड़ेगा, आपको क्या लगता है?
अ, जी, मैं बहुत पॉजिटिव नेचर की हूँ और मुझे पूरी उम्मीद है कि इसका बहुत असर पड़ेगा, क्योंकि कई सारे न्यूज़ चैनल ने आके मेरा इंटरव्यू लिया है, बहुत सारे व्यूज़ हैं, तो मेरा बिल्कुल मानना है जितने लोग देखेंगे और बिल्कुल उसका असर पड़ेगा और इसका बिल्कुल पॉजिटिव असर पड़ेगा।
क्या मैम Hijab पहनना सही है या गलत है?
जी, मैं इस मुद्दे पे बिल्कुल भी नहीं जाना चाहूँगी। मेरा मानना है कि ये अपनी चॉइस है, पर हाँ, एक छः साल की बच्ची को कोई भी वस्त्र, चाहे Hijab हो, चाहे वो घूंघट हो, चाहे बाल विवाह हो, उसको एक अपना मैच्योर्ड लेवल पर आना चाहिए। उसकी उम्र उस हिसाब से होनी चाहिए कि वो अपना डिसीजन ले सके। और एज़ फॉर एज़ जो हमारे देश में विवाह शुरू हुआ था, वो हुआ था स्कूल में, कि स्कूल में यूनिफॉर्म पहननी चाहिए या नहीं। तो मैं बिल्कुल स्ट्रांगली बिलीव करती हूँ स्कूल में डेफिनेटली यूनिफॉर्म पहननी चाहिए, उससे एक बच्चों में एसिमिलेशन होता है और उनकी ग्रोथ अच्छी होती है।
मैम, तो बाल काट कर आप क्या मैम ईरानी महिलाओं के साथ में हैं या आप उसके सपोर्ट में खड़े हैं?
जी, मैं बिल्कुल पूरे पुरजोर तरीके से उनके सपोर्ट में खड़ी हूँ। रादर आज मैं ईरानी एम्बेसी भी गई थी अपना प्रोटेस्ट वहाँ पर दर्ज करने के लिए, तो उन्होंने मुझे वहाँ से हटा दिया, मुझे बिल्कुल भी नहीं खड़े होने दिया। तो मैं वापस चली आई। मैं मेमोरेंडम भी लेके गई थी वहाँ पर देने के लिए कि वो अपनी हायर अथॉरिटी को दें, बट अनफॉर्चुनेटली आज एम्बेसी क्लोज थी ड्यू टू सम रीज़न, तो मैं नहीं दे पाई। मैं पुनः मंडे को जाऊंगी और अ, मैं चाहती हूँ कि मेरी आवाज़ ईरान तक भी पहुँचे और उनको पता चले कि वर्ल्ड के हर कोने पे उनकी भर्त्सना हो रही है, लोग इसको डिसलाइक कर रहे हैं और इसका विरोध कर रहे हैं।
मैम, आठ मार्च को आ, हमारा जो है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस होता है। हमारे पड़ोसी मुल्क में कार्यक्रम होता है, मेरी जिस्म मेरी मर्जी करके बहुत सारे कार्यक्रम होते हैं। अगर आप बाकी का, काबुल वगैरह में जाएंगे तो वहाँ पर तो आंख दिखाना मतलब कि महिलाएं इतना बंधी हुई होती हैं, इतना कपड़ों से ढकी हुई होती हैं कि वहाँ पर अपना चेहरा क्या मतलब आंख भी नहीं दिखा सकती हैं, ऐसे बहुत सारे जगहों पर होता है। तो क्या आपको लगता है कि मैम एक तरह से महिलाओं को दबाया जा रहा है?
जी बिल्कुल दबाया जा रहा है। ये तालिबानी जो सोच है और पेट्रियार्कल जो पुरुषवादी सोच है उसकी वजह से, और ये दुखद स्थिति इक्कीसवीं सदी में भी हो रही है कि एक और तो आप जैसे देखिए हमारे देश में आईएएस में जो प्रथम तीन स्थान है वो महिलाओं को हैं और एनडीए में भी महिलाओं का प्रवेश हो गया है और अवनी चतुर्वेदी फाइटर प्लेन उड़ा रही हैं। एक और तो महिला इतना ज़्यादा प्रगति कर रही है। मैं खुद एक पढ़ी लिखी शिक्षित महिला हूँ, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हूँ। मेरी माता जी ने आज से चालीस वर्ष पहले पीएचडी की थी। तो दूसरी ओर हम जब अफ़गानिस्तान को देखते हैं, वहाँ की दुर्दशा, तो सच में हृदय बहुत रोता है कि ये कैसे संभव है कि आज के इस समय के मॉडर्न टाइम में भी महिलाओं को ऐसा कष्ट उठाना पड़ रहा है।
मैम एक तरफ आप जो Hijab का मैटर चल रहा है ईरान में पार्टिकुलरली Hijab का ही मैटर चल रहा है, और दूसरी तरफ आप राजस्थान में जाइएगा, ऐसे हमारे देश में बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहाँ पर अभी भी लोग घूंघट लेते हैं, घूंघट प्रथा होता है। तो एक तरफ Hijab भी है, घूंघट भी है, तो Hijab का लोग विरोध कर रहे हैं लेकिन घूंघट पर नहीं बोलते।
जी, जो कुप्रथा है वो चाहे हिंदुओं, मुस्लिम, सिख, ईसाई किसी में भी वो कुप्रथा है। हर धर्म के लोगों को अपने दिल के अंदर झांक के इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए कि हमारे धर्म में क्या बुराइयां, क्या कुरीतियां हैं, हम उनको कैसे दूर करें, उसको अपने दिल से नहीं लगाना चाहिए। खुले मन से इक्कीसवीं सदी के आप लोग लोग हैं तो आपको उसी हिसाब से चलना चाहिए, छोटी सोच नहीं रखनी चाहिए।
मैम अगर अपने देश में बात करें तो जब भी Hijab का मामला आता है तो एक स्कूली मामला चल रहा है कि स्कूल में आप Hijab पहनकर जाओगे या नहीं। कर्नाटक में बहुत बड़ा बवाल खड़ा हुआ, वहाँ पर असदुद्दीन owaisi वो कह रहे हैं कि जब लोग मंगलसूत्र पहनकर जा सकते हैं, टीका लगा कर जा सकते हैं, पगड़ी पहनकर जा सकते हैं, तो Hijab पहनकर क्यों नहीं जा सकते?
जी बिल्कुल, मैं इसके बारे में ये कहना चाहूँगी, मैंने आज तक अब जितने साल पढ़ाई की है, किसी भी लड़की को स्कूल में मंगलसूत्र पहन के या बिंदी लगा के जाते हुए नहीं देखा है। तो इस तरह का owaisi जी का कहना बिल्कुल गलत है। ये केवल एक राजनीति में अपनी लकड़ियाँ ऐसी झोंकते हैं नफ़रत की, जिससे कि ज़्यादातर जो हमारी आधी आबादी है, जो स्त्रियों की आधी आबादी है, वो इन्हीं चीज़ों में उलझी रहे, वो प्रगति ना कर पाए और इनका वोट बैंक बढ़िया चकाचक बना रहे और ये इसी तरह चुनाव जीतते रहें और राजनीति करते रहें। जितने शिद्दत से ये Hijab की पैरवी कर रहे हैं, उतनी शिद्दत से ये ये क्यों नहीं कहते हैं कि मैं हर लड़की के हाथ में किताब देखूंगा, मैं हर बच्ची को उच्च शिक्षा के लिए बढ़ाऊंगा, मैं खुद इतनी लड़कियां अडॉप्ट कर रहा हूँ, मैं इतने गांव अडॉप्ट कर रहा हूँ, मैं बच्चियों को उच्च शिक्षित करना चाहता हूँ। मैं नेताओं के मुँह से इस तरह के बोल नहीं सुनती हूँ, तो मैं चाहती हूँ कि owaisi जी इस तरह के बोल बोलें कि मैं लड़कियों को उच्च शिक्षा प्रदान करवाना चाहता हूँ, मैं हर बच्ची के हाथ में किताब देखना चाहता हूँ, मैं हर महिला को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट देखना चाहता हूँ। तो मेरा मेरा ये पैगाम है उनको कि वो कृपया करके इस तरह के बोल भी बोला करें।
मैम एक नेता हैं Shafiqur Rahman Barq, उनका बयान तेज़ी से वायरल हो रहा है। कल ही उनका बयान दिया दिया गया था उनका कि Hijab अगर नहीं रहेगा तो आवारगी बढ़ेगी।
जी, ये बहुत शर्मनाक और बहुत दुखद बात है कि एक बड़ी उम्र के व्यक्ति हमारे देश, हमारी संस्कृति में हम वयोवृद्ध व्यक्ति को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट और सम्मान देते हैं, वो अपने देश की ही बेटियों के लिए इस तरह के अपमान सूचक और अभद्र भाषा का प्रयोग कर रहे हैं। पर इसके साथ मैं आपको एक चीज़ और याद दिलाना चाहूँगी कि वर्क साहब उसी पार्टी के नेता हैं जिसके जो संस्थापक थे, कद्दावर नेता, मैं उनका नाम नहीं लूँगी, दिवंगत हो चुके हैं वो अभी। उन्होंने एक बात कही थी मीडिया पे और चौड़ के कही थी, उसके लिए उन्होंने क्षमा याचना भी नहीं की, अपने शब्द भी नहीं वापस लिए कि लड़के हैं, गलती हो जाती है। तो जिस पार्टी की विचारधारा इस तरह की हो तो उसके वर्कर्स इसी इसी तरह के बोल बोलेंगे। महिलाओं का इसी तरह हर मंच पर, हर पॉसिबल वे में वो महिलाओं का अपमान करेंगे, लड़कियों को डिमोरलाइज करेंगे, महिलाओं को इसी तरह वो जलील करेंगे।
मैम, कुछ भी अगर घटना घटती है तो जितने भी मौलवी हैं या मौलाना हैं आ जाते हैं, अपना बयान देते हैं। मौलवी मौलाना कहते हैं कि हम अपने धर्म की बात करते हैं, अपने धर्म के हिसाब से हम लोगों को चलाते हैं। लेकिन Hijab के मैटर में जो ईरान ईरान में Hijab का मैटर हो रहा है या अपने देश में ही Hijab का मैटर होता है, ये लोग नहीं बोलते हैं, क्या वजह है?
यही शर्म की बात है कि ये लोग नहीं बोलते हैं। हमारे देश के हिंदुस्तान में जो भी लड़कियां हैं उनको देखना चाहिए कि ये क्यों नहीं बोल रहे हैं। क्या ईरान में मारी जाने वाली महिलाएं मुस्लिम नहीं हैं? क्या आपका उनके प्रति कोई दायित्व नहीं है? आपका उनके प्रति कर्तव्य नहीं है? आप जो हर मंच पे चिल्लाते हुए बोलते हैं, दुहाई देते हैं, आप जाके उनके लिए भी तो दो शब्द बोलिए, जरा खड़े होके तो दिखाइए उन लड़कियों के लिए जिनको सड़क पर Hijab को बस सलीके से ना पहनने की वजह से थी, उनके Hijab में से थोड़े से उनके बाल बस निकल रहे थे, उसका उसका उनको नतीजा ये भुगतना पड़ा। और बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट हैं कि सोलह साल के लिए, बीस साल के लिए लड़कियों को केवल Hijab को तमीज़ से ना पहनने के लिए जेल में डाला गया। मेरा विनम्र निवेदन है कि owaisi जी आए मंच पर और ज़ोरदार पुरजोर तरीके से अपनी बहनों के लिए भी कुछ बोलें जो ईरान में इतना ज़्यादा सफ़र कर रही हैं।
मैम, देश शरिया से चलेगा या फिर संविधान से?
जी, देश को संविधान से ही चलना चाहिए और हर व्यक्ति को संविधान का पालन करना चाहिए। मैं पुनः कहूँगी, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, किसी भी, या वो जैन हो, किसी भी धर्म के लोग हो, हम सब भारतवासी हैं। हमको अपने संविधान के प्रति पूरी श्रद्धा, पूरा सम्मान रखना चाहिए और उस पर कभी भी उंगली नहीं उठानी चाहिए।
मैम, आप एक हिंदू महिला हैं और ईरान में मुस्लिम महिलाओं के साथ जिस तरीके से कुकृत हो रहा है, दबाया जा रहा है, आप हिंदू होकर मुस्लिम महिलाओं के साथ खड़ी हैं, क्या वजह है?
जी, मैंने जैसा आपको शुरुआत में कहा कि विश्व के किसी भी कोने में किसी भी महिला पर, वो किसी भी धर्म की हो, किसी भी जात की हो, किसी भी रीजन की हो, मेरा पूर्ण सपोर्ट उसके लिए है। मैं हमेशा उनके लिए खड़ी रहूँगी। महिलाओं से रिलेटेड किसी भी मुद्दे पर मैं मुखर होकर बोलूँगी, अपनी बुलंद तरीके से अपनी आवाज़ को उठाऊंगी और मैं चाहूँगी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरी बात को सुनें।
तो क्या मैम आपको लगता है कि Hijab से लोगों को निजात मिल पाएगा?
जी, ये तो वक्त बताएगा, ये महिलाओं की सोच होगी कि वो अब कितना पढ़ती हैं, अपने आप को कितना इंडिपेंडेंट हो पाती हैं, उनकी सोच कितनी विकसित हो पाती है, वो क्या डिसीजन लेती हैं। और वैसे तो अभी ये मैटर सब जुडिश है, सुप्रीम कोर्ट के अंडर में है, तो मेरा इस पर ज़्यादा टिप्पणी करना उचित भी नहीं है।
अंतिम सवाल मैम, आप देश की महिलाओं और साथ ही साथ पूरे विश्व की महिलाओं से आप क्या कहिएगा जो Hijab की वजह से कहीं ना कहीं अपने आप को दबे कुचले महसूस करती हैं, अपने आप को एक, एक दायरे में महसूस करती हैं, उन महिलाओं को आप कैमरे के माध्यम से क्या कहिएगा?
जी, मैं हर महिला को, चाहे वो Hijab की वजह से दबी है या किसी और वजह से दबी है, मैं सबको ये संदेश देना चाहती हूँ, साथ में माताओं को भी कहना चाहती हूँ, पिता को भी कहना चाहती हूँ कि आप अपनी बेट बेटियों को पढ़ाइए, उनको आगे बढ़ाइए, उनकी सोच को सीमित मत करिए, उनके सपनों को सीमित मत करिए, उनको आसमान में ऊंची उड़ान भरने दीजिए, वो जो चाहती हैं उनको करने दीजिए, इसी से वो लोग प्रोग्रेस कर पाएंगी।